हेलो फ्रेंट्स आप स्पीकर स्वाग थे इस चैनल में इस बीडियो में बुद्धियम एंड गौत्तम बुद्ध बोध धर्म और गौत्तम बुद्ध से समंदित सो प्राश इंपोर्ट एमसी कुछन कभर करेंगे और इसे बाले में इस चैनल पे प्रिहिस्टोरिक इंड़ा इसके अलावा और भी बहुत शारे टोपिक वाज कभर किया हूं तो आप मेरा प्लेश जरू चेक करें तो इस बड़ी में बुद्धियम पर फोकॉस रखेंगे तो चलिए सुरू करते हैं विद्धामें बुद्ध सब्का क्या आर्थ है तो यहां प्यापको बुद्ध सब करत्व दाने बुद्ध सक क्या आर्थ है है तो ऑप्र सदीत रच रचांब सर दजाइन लाटेंट वन जाग्रित यह प्रबूध व्यक्ति बुद्ध सब्कार्ण तो ऑप्शन डीदा राइंस अरे नां ठंग हूए दा फॉन्डर ऑफ ढूर्प बुधी जम बोष्द संस्थापक कोन थे तो option सीद्र आइटम से रहे गौतंबुद गौतम बुद यहीं बहुत धर्म के संस्तापक थे तो option से डराइटम सभर गौत्म बुद नक्र गौतंबुद वज बार इंद कर तो यहां पबताना गोतंम बुद्जी का जन्टेश वर्स होओ था तो option और थो पर kingsласти और यह में बात कर लें महाविर जो 24th इतन करत है जयं निये सब में तो उनका जन्म 540 बिसी में होओ था तो महाविरर यह लगव यह छोटे थैं इसमकालीं थे यह दूसरे हैं पर उंपי नली सभेता हैं नंग्ष्ट है गोतंबुधा वाज would can बूद्ध का जनव कहां हुआ था तो यहां पर बताना양 कहां पर हुआ तो अप्शन एदार अंसर जनम विधिया है लिम्विली ग्रतिंग का जनthing नलूम्बीर में हुआ था जो प्रजेंडे आपको नेपाल में देखने को मिलेगा तो अप्शन इतरा इंट रहे गोता मुजी का जनम नुग में हुआ था नेक्स्टेछ वाट वारिजिनल नेम ऑफ garlic गोतंबुद का मूल नां इन्ह tussen आपको इंका वास्तिक नाम चीन आप्ञ करें है था और गोतम बुझे का बच्वन के नाम सिधार था तो option दिदा राइट अंसर है next time who are the father of gotham buddh, गोतम बुझे के पीता कोन थे, तो यहां आपको इनके पीता के नाम बताना, गोतम बुझे के पीता के नाम किया था, तो option डीदराइट अंसर है शुदोधन, शुदोधन इनके पीता का नाम था, तो option डीदराइट अंसर है Next है, the father of Gotham Buddha, was the chief of one of the ancient tribes of which state Gotham Buddha के पीता किस राज्य की प्राचिन जन जातियों में से एक के परमूग थे तो option डीदराइट अंसर है कपील वस्तू, गोतम बुद के पीता कपील वस्तू की प्राचिन जन जातियों में से एक के परमूग थे तो गोतम बुद के पीता स्लोगन, ancient कपील वस्तू में रहने वाले साखे ट्राइब के यह परमूग थे तो यहां पर इंपोर्टन पॉइंट है, यह साखे ट्राइब के परमूग थे जो ancient कपील वस्तू में रहते थे, तो option डीदराइट अंसर है next है, who are the mother of gotham buddha, gotham buddh की माता कौन थी, तो यहां पर आपको gotham buddhji के माता कनाम बताने, इनके माता का नाम किया था, तो option सीधा राइट अंसर है, maha maya, gotham buddhji के माता कनाम माहा माया था, तो option सीधा राइट अंसर है next है, maha maya, the mother of gotham buddha, belong to which dynasty, gotham buddhji की माता, maha maya, case one से समंदी थी, तो option, be the right answer, koliya, gotham buddhji की माता, maha maya, ये, koliya, डाइट अंसर है next है, who are the foster mother of gotham buddha, gotham buddhji की पालक मताक कौन थी, तो यहाँ पा मिरंत्ति हो गया था, जब gotham buddhji 7 दिन गये थे तभी, तो बाद में इनका पालन पोशन महापचा पती गोत्मी की थी जो गोत्म बुद्ध की मोशी थी तो option D the right answer है next step वाइदा wife of गोत्म बुद्धा गोत्म बुद्ध की पत्नी कौन थी तो option C the right answer है ये शोदरा ये गोत्म बुद्धी की पत्नी थी तो सिधात इनका बच्म बुद्धा था तो इनका शादी जब ये 16 साल के थे तभी ये शोदरा के शात्मी हो गिया था तो option C the right answer है ये शोदरा ये गोत्म बुद्धी की पत्नी थी next step what by the name of गोत्म बुद्धा अज सन गोत्म बुद्ध के पूत्र का नाम किया था तो option be the right answer है राहुल गोत्म बुद्ध के पूत्र का नाम राहुल था तो option be the right answer है next at what age did गोत्म बुद्धा leave his home गोत्म बुद्धने किस उम्र में अपना घर छोड़े थे तो option C the right answer है 29 तो गोत्म बुद्ध जब 29 येशके थे तभी अपना घर छोड़ दिये थे तो इन्होंने 29 साल की उम्र में एक तपश्वी का जीवन जीने के लिए अपना घर चोड़ दिया जिसे महा विनिश कर्मन के नाम से जाना जाता है जिसे महा विनिश कर्मन के नाम से जाना जाता है तो इस घर्टना को महा विनिश कर्मन कहा जाता है जब यह तपश्वी बने किया नाम था तो ऑप्शं सभी दराइक से चन्न गोत्य के सार्थी का नाँ जननत्र घॉर चनन कि अच्शे आध से में अफ्दां और नहीं सब्स्क्राइब कर यह घंख्या का नाम था क्या नकिया नाम था टेहरागता नेठाक घंख्या गोर्ट के इंद्राइक के नाम था चेतक बढ़ यहां पर आप से पूछ रहा है गोत्म बुद्ध के तो इंगे गोने का नाम कंतक था तो अप्शन डीदार आइटेंसर है नेक्ष्ट है तो अप्शन डीदार आइटेंसर है अलार कलाम यह गोत्म बुद्ध के गुरु थे तो यह अपने पहले गुरु अलार कलाम यह गोत्म बुद्ध के गुरु थे यहां पर पताना इनको ज्यान की प्राप्ति किस उम्र में हुई थी तो option बीदर लापति है 35 years, तो इनको ज्यान के प्रापति 35 years के उमरे में हुई थी, तो यह 29 year की उमरे सनियासी बन्य थे और 35 यर्स के उमरे में इन्हें घ्यान प्रापति हुआ था, तो option बीद्यार लापति हो थे, नक्ष्ट, वेडर लेक्स, गोतम बुद्धा अटेंड इं हुआ था तो बहुत गया यह 마द को बीहार में लेक्टी घा सकते हैं बोगे कहां पे लोके यहां घ्यान की रापती हुआ था यह विहार में लोकेट हैं तो 35 के उमर में बोट गया में निरंजन नदी के ऑफि бег के निचे इस ग्यान गांट हुआ था तो यह ट्री भी important है इन्हें people tree के नीचे ज्ञान की प्राप्ती हुआ था बोध गया में और बोध गया को पहले उर्वेला कहा जाता था और निरंजन नदी को पुनपुन नदी भी कहा जाता है तो आपको निरंजन नाद देखके पुनपुन भी देखने को मिल सकता है तो इन्हें बोध गया में निरंजन नदी के तर्ट पे पीपल के विरिक्ष के नीचे 35 उमर में ग्यान प्राप्थी हुआ था अप्षन दीदर राइट एंसर है नेच्च्ट है अंडर विज़ ट्री लोड बुद्धा अटेंट इनलैटनमेंट भगवान बुद्ध को किस विरिक्ष के नीचे जियानप्राप्थ हुआ था तो Option Be the right answer is People Tree, इनहें People Tree के नीछे यान प्राप्ती हुआ हुआ था बोध गईवा है, तो इसलिए उस ट्री को बोध ही ट्री को बोध ही ट्री भी कहा जाता है तो इन्हें जहां जिस प्रेंड के निचे ग्यान प्राप्ति पता तो इसलिए उस विरिक्ष को बहुत ही ट्री भी कहा जाता है तो option बीदा राइट असर है next है गोतम बुद्धा अटेंड इंलाइटेंवेंड उन्दा बैंक ओफ विच रिभार गोतम बुद्ध को किस नदी के तरद पर घ्यान की प्राप्ती हुआ था तो option इधार अटेंज इंड रे निरंजय इंड गोतम बुद्ध दा तो और निरंजय नदी पूंपुन नदी भी कहा जाता है जिस घड़ार्म चक्र परवत्टन के नांससे जाना जाता है तो यहां पर बताना यह पाला उपदेश कहां पर दियत है तो सारना घृत्म इन विच लेंग्वज डीड गोतम बुद्धा डिलीवर हिज फर्स्ट सर्मन आफ्टर अटेनिंग इंलाइटेनमेंट ग्यान प्राप्त करने के बाद गोतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश की इस भाषा में दिये थे तो आपसा ने तरा इतरा इतरा पाली गोतम बु महात्मा बुद्ध ने किन दो सुद्रों को बोध धर्म का प्रथम अनुवयाई बनाये थे तो आपसा सीधा राइट अंसर है मालिक एंड तप्षू तो गोतम बुद्ध ने सारवधिक उपदेश कहां दिये थे तो यहां पर बताना ये अपने जीवन का सारवधिक उपद पर दिये थे तो ऑप्षन डीद राइट अंसर है श्रावस्ति गोतम बुद्ध अपने जीवन का शारवधिक उपदेश श्रावस्ति में दिये थे तो श्रावस्ति यह कोशल किंग्डम का कैपिटल था तो एंसियन इंडिया में जानी रहोंगे सिस्टीन महाजनपत थे त तो गोतम बुद्ध अपने जीवन का शारवधिक उपदेश श्रावस्ति में दिये थे जो कोशल किंग्डम का कैपिटल था नक्स्ट वेडिड लोड बुद्ध गेव इस लास्ट सर्मन गोतम बुद्ध ने अपना अंतिम उपदेश कहां दिये थे तो आप्सन डीद परनाथ में दिये सबसे ज्यादा उपदेश श्रावस्ति में दिये और अंतिम उपदेश कुशी नगर था इनका जो मल महाजनमत का कैपिटल था नक्स्ट टेम और हुज रिक्वेश्ट डिड महात्मा बुद्ध अलाव हुमें टू जवाइंदा संग महात्मा बुद्ध ने किसके अनुरोद पर भाहिलाओं को शंग में शामिल होने की अनुमती दिये थे तो अपसा निदराइट अनंद महात्मा बुजी आनंद के रिक्वेश्ट पे भाहिलाओं को शंग में शामिल होने की अनुमती दिये थे और आनंद ये कौन थे तो ये महात्म बुद्ध क और वोट में एक भीःजीुन एक लिए मंहीलाओं को परविश में बक्ष्चैन करने की लिये देननरे अफ्ष्ठ करेंधिर बुद्धिष्ट संग ने में लिकेत में से कौन बोध संग में फर्वेस करने वाली पहली महिला थी तो यहां पर उस पहली महिला के नाम बताना है पहली महिला कौन थी जो बोध संग में फर्वेस की थी तो आप्शन डीदराइट अंसर महापजापती गोत्मी महापजापती गोतमी यह पहली महिला थी जो बहुत संग में परिवेश की थी तो यह गोता बुद्जी की मोशी थी और बहुत संग में परिवेश करने वाली पहली महिला थी तो वैशाली में अपने शेशी आनद के रिक्वेस्ट पे गोता बुद्जी के द्वारा महिलाओं को एजय व्यक Contemporary of Gotham Buddha ने में लिखित में से कौन Gotham Buddha के शमकालीं थे तो यहां पर बताना option से कौन Gotham Buddha के शमकालीं थे तो option डी दराइट अंसर अलूब दीज अपसन में से यह तीनों राजा Gotham Buddha के शमकालीं थे तो 22 यह मगत के राजा थे जो 543 बीसी से अपने अमरित्ति के 491 बीसी तक मगत के राजा के रूप में शासन किये और इन्हीं के दवारा मगत में हर्यंक डाइनिस्टी का स्थापना किया गया था तो 22 यह हर्यंक डाइनिस्टी के भी founder थे दिवनिसके अब अजाशात्र तो अजाशात्र यह विनिसके पूत्र थे जो हर्यंक डाइनिस्टी के अगला रूलर बने थे मंगत में दवनिसके बाद परसनजीत तो परसनजीत यह कोशल के most famous रूलर टे जो अपने sister कर्षादी बिम्भी-सासी किये थे तो कोशल के राजा परसनुब यह अपने स्ष्ट अगशादी बिंबिशाश्य किये थे और कोशल का राइधाने अयोदिया था और एक दूसरा सरावस्ति था जहां पे गोध्तम भुजी सारवधिक उपदेश दिये थे तो कोशल का दो राइधानी था एक अयोदिया एक सरावस्ति तो यह दोने अपने अपने सिधानतों का परचार किया था तो वर्दमान महाविर यह 24 तिर्थंकर थे जहनिजम के और गोतम बुद्धिये बहुत धर्म के संस्तापक थे तो यहां प्याकुस राजा का नाम अपना जिसके सासनकाल में यह दोनों अपने-पने सिधानतों का परचार किये थे तो अप्शन विदा राइटेंसर विम्भी शार तो यह बिम्भी सार के सासनकाल में अपने-पने-पने सिधानतों का परचार किये थे तो यह विट्नस है इन दोनों का तो अप्शन विदा राइटेंसर है नक्ष्ट है बुद्धा एंड महाव सरव वजी बुद्ध और महावीर ये दोनों वजी महाजनपशर शमंदित थें तो महावीर का जनम 540 विसी में कुंडगरा में वशारी के नईदिक हुआ था और वजी में टोटल आठ शंग थें तो महावीर के जो पीता थें तो वह जंत्री का शंग के परमुख थें और जं इसने छहीं टो इसलिए इन दोनों का शमंद वजी महाजन पत्ष है तो और जिमाजन पत क का शायली को ये का जाथा तो नोर्थ बेएर को वजी कहा जाता था था तो पुद्ध विद्ध Shine चश्बत. वह ज thì महाजनपशर तु पहुशर हैं तो हमीशे महाजन पत्में कॉन महाजन derni às från चाहिं आव के जाहिए टो इस सवेग्वादी वस हम महाजन वारे वीडियो में भी कपर करें गे लेकुन में सो दिunya पेकल के दौरान वही राथ जन पत की रज़तादी अ कहां थी तो os बुद्ध के काल के दोरान वजी महाजनवत की कैपिटल वईशाली में था तो आप्सवन इद्राइटेंसर वईशाली नक्ष्ट है लोड़ बुद्धा डाइड अठ भगवान बुद्ध का मृत्ति कहां हुआ था तो आप्सवन डीदराइटेंसर कुशी नगर भगवान दिश्ट ट्रडिशन गोत्म बुद्ध के मृत्ति की घटना को बोल्थ परंपरा में क्या कहा जाता है तो आप्सवन सीदराइटेंसर महापरी निर्वान गोत्म बुद्ध के मृत्ति की घटना को बोल्थ परंपरा में महापरी निर्वान कहा जाता है तो इनका मृत्ति FLEX के दबारा इस घतनाको महापरी निर्वान कहा जाता है तो option सीधा राइट अंसर है नच्ष त बुधा टेंड महापरी निर्वान इन्दा रिपभलिक ऑफ़धा बुध मे किसके गंड़ाजे में महापरी निर्वान प्राप्ट किये थे तो आप्सन इदर आए टेंसर मल गोतम बुदिये मल गंडजे में महापरी निर्वान प्राप्त किये थे तो महात्मा बुदिये कुशी नगर में महापरी निर्वान प्राप्त किये थे तो कुशी नगर ये प्राचिन समय में 16 महाजनपत मसे एक मल महाजनपत का कैपिटल था तो तो मल एक रिपाब्लिक था तो प्राचें समय में 16 माहजनपत थे तुष्टा गवर्नेंस के दो टैप के बोड़ी थे तो एक मुनार्खी अवेक रिपाब्ली तो मल एक रिपाब्लिक था तो गोतम बुजीये मल गंड़ाज के कैपिटल कुषिनगर में महापरी निरवान प् हुए थी तो यहां रखोताना जब गोतम बुजी को महापरी निरवान प्राप्त हुआ था तो इस टाइम मगत का राजा कौन था तो आप्शन सी तराइटन स्रे अजाशत्रू तो इस टाइम मगत के राजा अजाशत्रू थे जब गोता बुजी को महापरी निरवान प्रा स्टेन और फ फॉस्ट बुद्धिष्ट बोड़त संगती कहा आजयुजीत की गई थी तो प्रासिन भारत में चारुडिष्ट काुंसीले आजयुजीत किने तो यहा पर को फॉस्ट बताना फॉस्ट बुद्धिष्ट काुंसील कहां पर आजub किया गया था तो option वीदा राजगरी फॉर्ष्ट बुद्धिष्ट कांसिल ये राजगरी में आजज़ित किया गया था तो 483 वेसी में अज्ञार सत्रु के अंडर राजगरी में फॉर्ष्ट बुद्धिष्ट कांसिल आज़ित किया गया था और राजगरी को जाना जाता है तो यहां पर फॉस्ट बुद्धिष्ट काउंसिल अज्या सत्रु के शार्षन काल के तोरा आज जीत किया गया था तो उप्शन वीदा राइट असर है तो पर आचिन भारत में टोड़ा चार बुद्धिष्ट काउंसिल और नाज किये थे तो यहां पर चार व और नाज हुए थे तो इसके बाद अधियच इन बुद्धिष्ट काउंसिल कि अधियच का इन के द्वारा किया गया था तो फ़र्ष्ट बुद्धिष्ट काउंसिल यह लगभक 483 वी सि में और नियाज किया था राजगिरी में और श्ट्रा मेराजा अजया श्तुरू थ तो ये हरियंक डाइश्टी के राजा थे और फ़र्ष्ट बुद्धिष्ट काउंसिल की अधियाश्टा महा कश्यप उपाली के दोरा किया गया था महा कश्यप उपाली ये फ़र्ष्ट बुद्धिष्ट काउंसिल के अधियाश्ट थे देन उसके वाद सकेन बुद्धिष् ग्राइब इसके बाद थार्ड बुद्धिस्ट काउंसिल यह लगभग दो सो पचास विसी में पार्टली पूत्र में और असोग के अंडर मैं शोग यह मोह कि एक महान राजय थे तो इनके अंडर में थार्ड बुद्धिष्ट काउंसिल पार्टी कोटिया गया था और थार्ड बृद्धिष्ट कांसजील के अध्याच मोगली पुत्त तस्द हैं मोगली पुत्त तेसा से थार्ड बृद्धिष्ट कांसजल के प्रशिडेंड थे एगया था यहbourg मृधिस्फ काउंसिल के समय राजा कनिस्क थे इनका श्रमन्द है कुसान डाइनिस्टी से तो यह कुसान डाइनिस्टी के एक ग्रेट एक महान किंग थे तो इनके असानकाल में फॉर्थ बुधिस्ट काॉंसिल रस्क और फॉर्थ बुधिस्ट काॉंसिल करके था टू बहरर наб और या पसे प्ले सिर्छ जा जब 3rd Buddhist Council और नाज हुआ था तो यह किस अस्तान पर हुआ था तो यह पार्टली पुद्र हुआ था और उस्टाम कौन से राजा थे तूश्टाम असोक राजा थे तो यह इंपोर्टन है पलेस भी फर्स्ट Buddhist Council यह राजगरी में हुआ था देन उसके बाद सगेंड बैशारी में हुआ था देन थार्ट अटली पुद्र देन फूर्ट लाष्ट कुंडल वन में हुआ था जो कश्मीर के आसपास आपको देखने को मिलेगा नेक्ष्ट है इन विच लेंग्वेज वाइदा ओरिजिनल बुद्धिश्ट रिलिजियस टेक्स रिटेन मुल बोध धार्मी गरंथ किस भासा में लिखे गए थे तो ऑप्शन इदराइट है पाली मुल बोध धार्मी गरंथ यह पाली लेंग्वेज में लिखे गए थे त पर्यों किया जाता था तो उप्शन UDRA MTJust फॉर्प बॉध सधीज्य परियों किया जाता था तो ओप्सर इद्रएटर पाली नक्षट तह त्रीपिटक वाज पेसी पेसी लेंग्योज में लिखा गया था तो उप्सवन बॉधर माली खुर्पर्यव्टृत्ण खून कुंसा है तो option बीदर आइटेंसर त्रीपीटक त्रीपीटक ये वो धर्म का पवित्र गरंथ है और त्रीपीटक को पाली लेंग्विज में लिखा गया था नक्ष्ट है फूज टीचिंग्स है बिन कंपाल इन थ्री कॉलेक्शन्स कॉल्ड त्री पीटक त्री पीटक नामक तिन संग्रहों में किस के उबदेशों को शंक्लित किया गया है तो अपसर्म सीद्राइट नगर गोतम बुद गोतम बुद के उबदेशों को त्री पीटक नामक तिन संग्रहों में शंक्लित किया गया है तो गोतम बुद के टीचिंग को इनके स्विस्यों के द्वारा कंपाल किया गया है जिसे त्री पीटक कहा जाता है और ये त्री पीटक है सूद पीटक विनाय पीटक एन अविधाम पीटक तो आपको सूद पीटक में बूद्ध के उब्देशों और समाध्दओं का इन्य विख्छियों के लिए मत के एनुसाथन की अजींवी पिढ़ेक अविधाम पीटक लिए धियात्मिक और दाशनिक विचारों का शंकलों। तो यहां आपको लिस्ट वन को लिस्ट टू के साथ मैच करना है तो लिस्ट वन में टर्म है और लिस्ट वन में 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 तो हम इसे अभी नेक्स फ्लाड में कवर किये सूथ पिटक जिसका मेनिंग है मैटर्स ऑफ डॉक्ट्री एंड एथिक्स बूत के उब्देशों और स्थालोजी एंड मेटाफिजिक्स बुद्ध के अध्यात्मी और दाशनी विचारों का शंकरन लाश्ट में बजता हमारा महाशंगी का मेनिंग है मेंबर ऑफ ग्रेट कमुनिटी का मेंबर महाशंगी का मेनिंग है तो यह पूछे का है नाक्षट बुद्ध धाम एंड को एक साथ किस रूप में जाना जाता है तो आपसर सीधराइट अंसर त्री रतना बुद्ध धाम एंड संग को एक साथ त्री रतना के नाम से जाना जाता है तो त्री रतना यह बुद्ध धाम एंड संग को एक साथ त्री रतना के नाम से जाना जाता है जो जो बुद्ध से किस घटने से Massive है तो ऑप्शन वी दराइटन स्वेंगे से सब्जार यह अस्टूब सब गोतमत की जिवन के डंच जोड़ा है तो इनके जोर किस कि is ekस भत जो से समय है तो अस्टूब स्वेंब से समंदीत है तो option भी दा राइट है अस्तुप ये इनके डेथ से समंदीत है नक्ष्ट है दा कॉंसेप्ट ओफ दा फोर नोबल टूथ विलोंग तू विच रिलिजियन चार आरिय सत्य की आउधार ना किस धर्म से समंदीत है तो option भी दा राइट है बुद्धी जम दा फोर नोबल टूथ ये बुद्धी जम से समंदीत है तो गोतम भुद जी अपने फॉलोवर्श के लिए फोर नोबल टूथ जिसमें दुख, शमुदाय, निरोध और मार निधारित किये तो option भी दा फोर नोबल टूथ ये बुद्धी जम से समंदीत है Next है, which of the falling part of बुद्धाज लाइफ is simulized by a horse बुद्ध के जीवन खान के नहीं लिकित में सिक्की सभाग को एक अश्व के द्वारा प्रतिक कत्व किया गया है तो option सीदर आइट है, रिनम सियशा है बुद्ध के जीवन के त्याग को एक अश्व के द्वारा प्रतिक कत्व किया गया है तो बुद्ध के जीवन के महान घटना को एक प्रतिक के द्वारा दर्शाया गया है तो ये प्रतिक और घटना इस परकार है द्वारा को एक तो ये बुद्ध के द्वाठ लाद है तो ये अस्तुब के द्वारा से समंधित है तो पुषे जाते है महा करिया निर्वान तो ये किस समंधित है तो यह अस्तुब के सम्मर से समन्दित है यह आप से पूछ लेगा बोधित्री यह गोतम भुजी के जीवन के किस घटना से समन्दित है तो इनलाइटन्मिन से समन्दित है तो यह पांच ओफेक्ट इंपोर्टे नहीं यहाँ पे नक्ष्ट है नेमदा डिसाइफल अफ बुधा हुष रोट दा सूथ पीटक मुद्ध के उस सिच्छिय का नाम अता यह जिसमें सूथ पीटक लिखा था तो ऑप्सा इदा राइटन्सर आनंध आनंध यह सूथ पीटक लिखा हुए थे तो ऑप्शन इदा राइटन्सर कि नाक्ष्ट है, Who among the following, propounded the philosophy of Ashtangic Marg निमें लीखित में से किस ने Ashtangic Marg के दर्षन को प्रतिपादित किया तो यहां प्रको बताना, option से किन के तवारा Ashtangic Marg के फिलोस्पी को प्रतिपादित किया गिया था तो option सीध राइट एंसर गोतम बुद गोतम बुद जी के दोवारा श्टांगिक मार्क के फिलोस्पी को प्रतिपादित किया गया था और यह श्टांगिक मार्क कुन कुन से हैं तो first is right view, then second right intention, then third right speech, then which is right action, right livelihood, right mindfulness, right effort and last right concentration तो यह श्टांगिक मार्क हैं जो गोतम बुद जी के त्वारा प्रतिपादित किया गया था, तो option सीधा right answer है, next which of the following is not included in the eightfold path of बुद्धी जंग, निमेली कितमे से कौन वो धर्म के अश्टांगिक मार्क में शामिल नहीं है, तो option is right answer, right desire, right desire यह वो धर्म के अश्टांगिक मार्क में शामिल नहीं है, तो option is right answer, right desire, next, during which period of Indian history, did the चैत्रिया have distinct identity, भारतिय थियास के किस काल में चैत्रियों की एक अलग भश्यान थी, तो option is right answer, age of the Buddha, तो बुद्धा के शमय चैत्रियों की एक अलग भश्यान थी, तो भारतिय थियास में बुद्धा के शमय में चैत्रियों की एक अलग भश्यान थी, तो option is right answer, age of the Buddha, next, where were the third Buddhist council held, तिर्थिये बुष संगती का आयोजन कहां हुआ था, तो यहां प्रगवताना थर्ड बुद्धिष्ट काउंसिल यह कहां पर आयोजन हुआ था, तो option is right answer, पार्टली पुद्ध, तो परजेंड पतना पार्टली पुद्धिर के नाम शिर जला जाता था, तो यहां पर थर्ड बुद्धिष्ट काउंसिल आयोजित हुआ था, तो फर्स्ट थर्ड बुद्धिष्ट काउंसिल हैल्ड तिर्थिय बोध संगति किसके सासन काल में आजयोजित की गई थी तो option इतराइटेंस राशोक, असोक के सासन काल में थर्ड बुद्धिष्ट काउंसिल आयोजित हुआ था, और अशोक इनका शमंद है मोरियन इंपायर से, तो मोर किस रिलिजियन इंपर अशोक आफटर दंग वार कालिंग यूद के बाद समराट अशोक निकिस धर्म को अपनाय थे तो, option इधराइटेंस रबुद्धिष्ट कालिंग वार के बाद अशोक बुद्धिष्ट को एडव कर लिये थे, तो option इधराइटेंस रे बुद्धिष नक्ष्ट है दा मॉंग हूँ इंफ्लेंस असोग टू एंबरेश बुद्धी जम वाज वो धर्म अपनाने के लिए असोग को प्रभावित करने वाले विक्षू थे तो यहां पर आपको उस भीश्व का नाम बताना है जो अश्रोप को बुद्धी जम एडॉप्ट करने के ल नक्ष्ट है बुद्धी जम बिकेम वाइडली अक्सेप्टेट एंड इस्प्रिड थूआउट एसिया आफ्टर दा कनवर्जन ओफ एंपरर किस सम्राट के अपनाने के बाद बोद धरम व्यापक रूप्षे शवकृत हो गया और पूरे अश्या में फेल गया था तो आप Aid ऐंडियान किंगों है इस प्रिडिंग बॹधिजह इन एसिया वाज नह्ती राजा जिनोंने ऐसिया में बोद धरम को फैलाने में मड़त किये थे तो औक्स सिधरा एंडिया इंपरर अश्योक नच्च के बाहर बोद धरम को पहली पर कहां सब्दा किया गिया था तो आपन तो स्रिलंका को पहले श्रिलोन कहा जाता था तो यहां पर बोध्रम का परचार किया गया और पहली बार अपनाया गया था तो आपसर डिद्राइटंसर श्रिलंका समराट अशोक ने बोध्रम के परचार के लिए अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री श्रिलंका तो श्रिलंका को पहले श्रिलोन कहा जाता था तो समराट अशोक यह बोध्रम के परचार के लिए अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री श्रिलंका फेज़े थे तो ऑप्शन डीदराइटेंस रश्रिलंका नेक्ष्ट है हाव डिड़ असोग इस्प्रीड बुद्धी जम आल ओवर इंडिया एंड सी लोन असोग ने बोध धरम को पूरे भारत और सी लोन में कैसे फेलाया तो यहां पाग बताना सोग यह बोध धरम को पूर फरचार के लिए अधिकारियों का नेया वर्ग बनाया जिसे महामात्र या धम महामात्र कहा गया तो यह भारत और सीलों में महामात्र के अधिकारियों को भेजकर बो धरम पलकिये थे तो औप्प्शन डेड़र इंसरं और धरiders चrąर्ब में को आउडिया के धर सानाश का मू हुआ था तो ऑप्शन इदराइटेंसर अशोप अशोप के सासनकाल में नेपाल में बुद्धिजम को इंटर्डूच किया गिया था तो ऑप्शन इदराइटेंसर अशोप नेक्ष्ट है दा लुंबिनी वाइदा बर्थप्लेस ऑफ बुद्धा इज अटेश्टेट बाई अशोप लुंबिनी वुद्ध के जनमस्थां था जिसे किसके एक इधराइए दौरा परमानित किया गिया है दो उप्स इदराइटेंसर अशोप अशोप के सिल्द मेन को रुमिन देख के नाम से जना जाता था तो अप्शन इद्राइटेंशर ए अशोक के सिर्ण लेक के द्वारा बुद्र के जनम स्थान को परमानित किया गया है नच्ट बुद्धिश्ट टेक्ष्ट हैं विज अशोकाज इंस्क्रिप्शन बुद्ध गरंद का उलेक अशोक के किस अभी लेक में किया गया है तो ऐप्शन सीद्राइटेंशर बभरु अशोके बभरु इंस्क्रिप्शन में विद्धिश्ट टेक्ष्ट का उलेक तेखने को मिलता है तो ऐप्शन सीद्राइटेंशर बभरु नेक्स्ट है फू एमंग दा फॉलइंग बिल्ड दा फॉर्स्ट महाबोधी टेंपल अठ बोध गया इन बिहार ने मिले खितम से किसने बिहार के बोध गया में पहला महाबोधी मंदिर बनवाया था तो यहां पर बताना उप्सम से किसके द्वारा पहली बार बिहार के बोध गया में महाबोधी टेंपल को बनवाया गया था तो अप्सन इतरा अशोक शम्राठ अशोक के द्वारा पहली बार बिहार के बोध गया में महाबोधी टेंपल को बनवाया था तो थर्ड सेंजुरी विश्णी में सम्राठ अशोक के पहली बार महाबोधी टेंपल को बनवाया है तो ऑप्शन सीधराटन सरे गोतम बुद्धा टेंड इलाइटेंवेंड तो गोतम बुद्धा जी को जहां ग्यान की प्राप्ति हुआ था वहीं पर महा बोधी टेंपल को बौध गया में बनवाया गया है तो इन्हें बोध गया में एक पीपल विरिक्स के नीचे निरंज संके विरिकए बनवाया था तो अप्श्य से तरा एंप्रर अश्रोक सम्राट आश्रप के दौरा सांची के अस्टू को बनवाया गया था तो ग्रेट अस्तूप वसंची ओर इनली सम्राट अस्वा कि दौरा 3rd century BC के आसपास में बनवा गया था तो यह भी पुशिए जा सकते ग्रेट अस्वाप सांची को कब बनवा गया था तो 3rd century BC के आसपास में समराथ अश्रुप के दोवारा बनवा गया था जो परजेंडे MP के सांची में जो परजेंडे मद्धेज के सांची में लोकेड़ हैं तो ऑप्सवाण सीधा राइट अंसर है नक्ष्ट है दा फॉर्थ बुद्धिष्ट काउंसील वाज कन्विंड डिरिंग दा रूल ओफ विच गिंग चौंथी बोध संगती किस राजा के सासन के दोरान बुलाए गई थी तो ऑप्सवाण इदा राइट अंसर कनिस्क कनिस कनिस्क दा ग्रेट के समय में फौर्थ बुद्धिष्ट काउंसील को बुलाए गया था तो फ़र्ष संचूरी 80 के आच सपास में कुंडलवन कर्समीर में फॉर्थ बुद्धिष्ट काउंसील को आजजित किया था उच्टाइम राजा कनिस थे और इनका समान दे कुसान ड कश्मीर निमें लीखे तो मिसी किस्ने कश्मीर में कनिश के साथ नकाल के दोरान आजोजित बोध संगती की अधियश्टा किये थे तो अप्सटें दा ग्रेट लिटिएचर अश्वगोस एंड वह सुमित्र वेर इंदा कोट ओफ महांसाहती अश्वगोस और वह सुमित्र किस के दरबार में थे तो ऑप्शन डीदर आइट अरे कनिस्क द ग्रेट महान साहतिय अस्वघोष और रोश्मित्र ये ग्रेट के दरबार में थे तो ऑप्शन डीदर आइट अरे दक्ष्ट है वाई दा आउथर ऑफ बुध्चरीत बुध्चरीत के लेखक कोन थे तो ऑप्शन सीधर आइट अरे अश्वघोष अस्वघोष बुध्चरीत के लेखक थे इसके अलावा शुत्र लंकार का भी मना जाता यही रचियता थे तो बुध्चरीत ये मोश्ट unhappy यान ही जने मिलीखित्रपट कि सासंगाल में बोधर्म महायान men मेel घट को IT हो गिया था थो यहां पे आपको सो रहाजा का नाम बताना है जिनके सासंगाल में बोधर्म और haini yaan में विभाजित हो गिया था तो Option फिद दर्इटकनिष्क कनिष के सादे दुटर्म dhaar maha yan और हीन forgotten का लिए तो कनिष के सासन काल में आजोजित 4th बुद्धिश्ट कांसील मैं बुद्धियं दो बिनाच्प में पुलिए था हिन्यान और महायन तो हिन्यान बुद्य की वास्तिक सिच्छा का अनस्रान करते हैं वही महायन मुर्ति पुझा में विश्वाश करते हैं तो KarinGirl के ससंकाल के दो्राण आजरीद fourth Buddhist Council दहर्म महायन और हीन्यान में विभाजित हो गिया था तो option बिधा राइट एंसर है नक्ष्ट है गोतम बुद्धा वाज अलिवेटेट टू दा पोजिशन ओफ गोड़ बाइदा टाइम ऑफ किसके साथन के समय तक गोतम बुद्ध को भगवान का पोजिशन दिया गिया था तो और अप्शन वी राइट एंसर कनिस्क कनिस्क के साथनकाल तक गोतम वुजी को भगवान का पोजिशन मिल गया था इन्हें भगवान माना जाने लगा था तो ऑप्शन वी दराइट एंसर कनिश्क यहां पे आपको गनिश्क हमिल जाने देखने कुमिल सकता और इनका डानस्ती के नाम भी देखने को मिल सकता यह कुसान एमपायर से समान दी थे तो कुशान एंपार के शमय में फर्स चैंचूरी एडिकास में गंधार स्कूल ओफ आर्ट का डेवलप हुआ था तो ऑप्शन सीधा राइटन से रहे नक्ष्ट है विच अस्कूल ओफ इंडियान आर्ट इस अलसो नौन एदा ग्रीको रोमन बुदिष्ट असकूल के नाम श्कूल ओफ जना जयता है तो ऑफशन सीता राइटन से अलंगंधार को ग्रीक november और स्कूल ओफ इन नक्ष्ट है यवनिका वाज इंटर्डूज इन इंडियन थीएटर बाई यवनिका को भारतिये रंगमच में किसके दोरा पेश किया गिया था तो ओप्षन विद्धिष्ट मॉंक कनफर्टेट मिलिंडा इंडो ग्रिक रूलर टू बुद्धिजम किस बहुत बिक्चु ने मिलिंडा इंडो ग्रिक सासक को बहुत धरम में कनवर्ट किये थे तो आप्सन इतरा आइट नाक्षे तो नाक्षे एक बुद्धिष्ट मौंग थे जो इंडो ग्रिक रूलर मिलिंडा को बुद्धिजम में कनवर्ट किये थे तो मेलिंडा एक famous इंडो ग्रिक शाशक थे जिने मैनेडर प्रथम के नाम से जाना जाता है और भारत में पहली बार सोने कशी का इंडो ग्रिक के द्वारे शुरू किया गया था तो ये भी मानना जाता कि भारत में पहली बाशोने कशिका इंडो-ग्रीक के द्वारा ही शुरू किया गया था और मिलिंडा ये फेमस एक इंडो-ग्रीक रूलर थे जो बाद में नाक्सेन के द्वारा बुद्धिज्या में कनवर्ट हो गए थे तो ऑप्सन इतरा इटेंसर ह कनवर्शेशन बिट्विन इंडो-ग्रीक रूलर मेंडर विद अ बुद्धिश्ट मॉंग नाक्सेन बोध विक्चु नाक्सेन के साथ इंडो-ग्रीक रूलर मेंडर के विच बातचित किस पुस्तक में है तो ऑप्सन सीधा राइटेंसर है मिलिंदपनो बोध विक्चु कि इस पुस्तकी रचना कि ये तो नाक्स इनका एंसल्ब्शें अंडिया में सबन कनिक से вами कनिस के शमकालीन है और यह कनिस के दरबारी एस्कोलर भी थें तो इनके दोरह बताना उप्सान में से कौन सी भुस्तकी रचना किया गिया है तो ऑप्सान डीदराइटन सरे माध्यमिक शुत्र माध्यमिक शुत्र नागार्जुन के दोरह रचा गिया है तो ऑप्सान डीदराइटन सरे माध्यमिक श तक या गिया था और यह इन्हीं की धवरा लिखा माधि में शुतर में में सवियाता की सिधान तो ऑप्शन बिदर आइट्एन सरे नागा जुन के द्वारा शुन या सुनिय बात की सिधान को दिया गिया था नेक्ष्ट है विच वन अफ दा फॉलिंग वाइदा लाश्ट बुद्धिश्ट टेक्ष्ट पड्यूज इन इंडिया नेमे लिखत में से कौन सा भारत में निरमित अंतिम बुद्ध गरंथ था तो ऑप्शन दी राइट अंसर है वाम अस्थपकाशी ने वाम अस्थपकाश जन्म और उनके पिछले जीवन की कहानिया किसमें कंटेंड है तो ऑप्शन सीधर आइटन सर जातक टेल्स जातक कथाय में बुद्ध के जन्म और उनके पिछले जीवन की कहानिया शामिल है तो वर्ल्ड में ओल्डेस रिटेन स्टोरिज जातक टेल्स को माना जाता है जिसम में लगवक छे सो कहानिया शंग रहा है तो आप्शन सीधर राइटंसर है नेक्ष्ट है पिलेड हॉल्स वेर बुद्धिष्ट मॉंक्स वर्शिप्ट वेर नॉन एज अस्तंबाले हॉल जहां वद्विक्चु पुजा करते थे उन्हें किस रूप में जाना जाता था तो यह एक पुजास्ताले और भिहाई एक निवास अस्ताले वद्विक्चु का तो यह इंपोर्टेंट पॉइंट है और उप्शन डी तराइटंसर है चेते एक पुजास्ताने वद्विक्चु का नेक्स्ट है इन दा कॉंटेक्स्ट ओफ इंडियन हिश्टी फू एमंग दा फॉलाइंग इदा फूचर बुद्ध हुवाज नोट एट कम टू सेफ दा वर्ल्ड भारतिय तिहास के संदर में नेमेलिखे दिन से कौन भवश्य के बूध है जो अफितक दुनिया को वचाने के लिए पैदा होंगे तो ओप्शन इतराइटेंसर मैत्रिय एक फ्यूचर बुद्धा है नेक्ष्ट दा बुद्धिष्ट मौंग फूस्प्रीड बुद्धिजम इन तीबत वाच तीबत में बोध धरम का परशार करने वाले बहुत विक्शुत है तो ओप्शन इतराइटे उसन इंपाइर के नाम बतना जिसं एंपाइर के बिल्दीध को बना जाता है और गुप्ता को भारत में गौलडेन इज अफ इंडिया के बीच में आस-पास है तो इश्रे पदन मैं गुपता भी कबर कर चुका हूं गुपता इम्पायर पर तो आप उसी लेक्षर को भी देख सकते हैं तो और जान्ता सकते हैं और द्वारा बना गया था गुपता के रजाओं के द्वारा बना गया था तो option इधर राइट एंसर है next time paintings and sculpture of the Ajanta Caps in Maharashtra are related to Maharashtra में Ajanta की गुफाओं की चित्रकला और मुर्तिकला का शमन्द किस्वे है तो option सीधर राइट एंसर बुद्धिजम next time Ajanta की गुफाओं की चित्रकला और मुर्तिकला का शमन्द बुद्धिजम से है तो option सीधर राइट एंसर है next time अश्ट महास्तान refers to the eight significant places associated with the life of Buddha which is not one of the following अश्ट महास्तान बुद्ध के जीवन से जुड़े आठ महत्रपुन अस्थानों को संदर्वित करता है तो निमलीकित में से एक कौन सा नहीं है तो अश्ट महास्तान ये बुद्ध के जीवन से जुड़े आठ महत्रपुन अस्थानों को रिफर करता है तो option से कौन सा अश्ट महास्तान का हिशा नहीं है तो option इदर राइटन से राइगड राइगर ये अश्ट महास्तान काहिशा नहीं है तो लुम्बिनी जहाँ पे इनका जनव हुआ था बर्थप्लेश इनका लुम्बिनी था बोध गया जहाँ पे इन्हें ज्यान की प्राप्ति हुआ था शारनाथ ये जहाँ पे पहला उपदेश दिये थे कुशिनेगर जहाँ पे इन्हें महापरी निर्वान प्राप्त हुआ था देन राजग्री जहाँ पे फ़र्ष्ट बुद्धिष्ट कांशिल हुआ था वैशाली वैशाली इनीशे शमान दी थे देन इसके बतसरावस्ति जहाँ पे ये हम चार पुई रश्थ लों को उनके फिल्वर्वार द्वारा मैंजर्व किया थैँ तो यह आसमार की इस जा है तो आप्शन में रायगाड़ है यह अस्ट महापरां की अंडर्विफ नहीं आता है तो बाई स्टम हम ग्रेट अस्टूप अप senior परफोलों को उनके फ्लोर दबारा मेंसें किया गया है तो यह अश्ट महास्तान की हिशा है तो ऑप्शन में रायगड है यह अश्ट महास्तान की अंडर्विन नहीं आता है तो अप्शन इदा राइट अंसर है नेक्ष्ट ग्रेट अस्टूप अप्शाची इज वन अफ ता मोश्ट वेल प्रिजर्ब इंडियन बुद्धिष्ट अस्टूप इज लोकेट इन विच श्टेट साची का महान अस्टूप किस राजिय में स्थीत सबसे अच्छी तरह से स्राक्षित भारतिय बोध अस्टू बोध अस्टूप की वस्टूकला के साथ कौन सा सब्ध जूड़ा हुआ है तो ऑप्शन इदराइटेंसर हर्मीका हर्मीका ये बोध अस्टूप की वस्टूकला के साथ जूड़ा हुआ है तो ऑप्शन इदराइटेंसर हर्मीका नेक्ष्ट है इन्विच सिटी ओफ इंड सुपपा इजे बुद्धिष्ट मॉनुमेंट लोकेटिड इन विच अंडियन स्टेट चोकन्डी एस्तूप एक बहुत एश्मारक है जो भारत के किस राजिय में श्टीथ है तो आप्षा सिधर आटांसर उतर पादेस चोकहंडी एस्तूप एक बुद्धिष्ट मॉनुमे रहने के बाद सांची की खोज किस वर्स हुई थी तो ऑप्शन इदर आइटन सरे 1880 तो लगभग 600 तक प्रतियक्त रहने के बाद सांची की खोज 1818 में हुई थी नक्ष्ट ते तो एडवीन अर्नोल्ड के द्वार लाइट ओव एसिया नमक एक कविता लिखा गया था जिसमें सिधार्ध के बारे में इस्क्राइब کया गया है जो बाद में बुद्ध बैंगे तो इसलिए इन्हें लाइट ऑफ एश्या के नाम श्पीर जाना जाता है तो एडविन एर्नोल्ड के द्वारा लाइट ओव एश्या नमा के एक कवीता लिखा गया था जिसमें सिधार्ट के करेक्टर के बारे में डिस्क्राइब किया गया है जो बाद में बूध बन गये थे तो option be the right answer गोतम बुध जी को लाइट ऑफ एश्या के नाम श्पीर जाना जाता है नेक्ष्ट है गोतम बुधा विलोंग टू वीच कलें गोतम बुध किस वन्सके थे है तो option be the right answer शाख्या गोतम बुध साख्या वन्सके थे तो इनके बिदा शाख्या वन्सके है तो इनका गोतम बुद्द की विश्व की सबसे उची अखंड मुर्ति कहां स्थापित की गई है तो ऑप्शन डीदराइटेंस रहे हैदराबाद गोतम बुद्द की विश्व की सबसे उची अखंड मुर्ति हैदराबाद में स्थापित की गई है तो ऑप्शन डीदराइटेंस रहे है ऀंदीत हैं तो बर्थ अफ बुद्धा जनम कहा अंगा Spot नैपाल में एस्तित में घ्यां की प्रबाती बहुत ऊवा था यह पहला अब प्राप्त किये थे तो ऐसे भी क्यूशन पूश जाते हैं इवेंट्स को प्लेस से मैच करने के लिए तो आप प्रेक्टिस कर सकते हैं अगेन मैच करना लिस्ट वन को लिस्ट टू के साथ तो लिस्ट वन में स्वैंबल से और लिस्ट में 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 तो इन स्वैंबल का क्या मेन है तो बोधी ट्री बोधी का में है इले टेन्म इससे मैच हो जाएगा देनुस यह जार्म चक्र तो पहला अफद्स डिये थे यह फिर्ष्ट सर्मन से समझदी हुँई तो होश्ट रहे किस समय थे तो यह डॉल्डश ये तियाग सर्मधी से समझदी थे दो इसके बाद लोट लोटस यह बर्थ से समझनी थे गोतमबुजी के जनम से समझनी थे लोटस तो ऐसे भी पूछे गए हैं सरनाथ इज इन स्टेट औफ सरनाथ परजेंडे किस स्टेट में स्टीद है तो ऑप्शन सीधर आइटें सर उतरपदिस सरनाथ जहां पर यह पाहला अप्टेस दिये थे गोतमबुजी तो यह परजेंडे उतरपदिस में लोकिरेड़ हैं वारणरशी के पास नेक्ष्ट असो श्वकाराम मठ इस्तीध था तो option डीदराइटेंसर पार्टली पुद्र और श्वकाराम मॉनेश्ट ये पार्टली पुद्र में इस्तीध था नेक्ष्ट है select the correct difference between चैत्य एंड विहारा from the following statements नमेलिकित कत्नों में से चैत्य और विहार की विच सही अंतर चुनें तो option डीदराइटेंसर है चैत्य एक पुजास्थान है वहीं विहार एक वद्विक्चों का निवास अस्थान है तो option डीदराइटेंसर है नक्ष्ट वाइडि बुद्धी जम स्टार्ट डिकलाइन इन इंडिया इन अर्ली मेडिवल टाइमस अर्ली मेडिवल टाइम में भारत में बहुत धर्म का पतन क्यों शुरू हुआ तो option डीदराइटेंसर है तो अर्ली मेडिवल टाइम तक बुद्विश्ण भगवान के आतारमश एक माने जाने लगे थे जिससे ये वैश्णवात का हिसा बन गये थे जैनिये पे कुछ और कारण बात कर लें तो एंसिन इंडिया में गुपता येड के द्वरान बोधों को मोरिया और कुशान के तुलना में सरक्षन पराप्त नहीं था तो ऐसा ये बोध के वि एंसर है नेक्ष्ट लोड बुद्धाज इमेज इस सम्टाइम सोन विदा हैंड गेश्चर कोल भूमी एसपर्स मुद्रा इट सेमलाइज भागवान बूत की छवी को कभी कभी भूमी एसपर्स मुद्रा नामक हस्त मुद्रा के साथ दिखाय जाता है ये प्रतीक है तो बावजुद उसकी पुवितर्ता और सुद्धा का गवाह बनने के लिए बूत का प्रित्वी पर आगमान तो इस मुद्रा को प्रित्वी को छूना भी कहा जाता है भूमी एसपर्स मुद्रा को प्रित्वी छूना भी कहा जाता है तो ओप्शन बीदर आटन से रहे मारा के प्रहलोगनों के बावजुद उसकी पवितर्ता और शुद्धा का गवाब बनने के लिए बुद्ध का प्रित्वी पर आगमान नक्ष्ट है इन बुद्धी जम वाड़ पती मुखा स्टेंट फूर बोधर में पती मुख से क्या तात पर यह है तो ऑप्सन इदर आइटन से रहे दरूस अफदा संगा विख्शो विख्षों के लिए 227 और विख्षोनिया के लिए 311 नियम शामिल है तो ख़ो ओप्सन इदर आइटन सेनAL next which state is called the cradle of Buddhism किस राजिय को बोध धर्म का उद्गा मस्तल कहा जाता है तो option इदराइट एंसर बिहार बिहार को बोध धर्म का उद्गा मस्तल कहा जाता है तो option इदराइट एंसर बिहार next to whom is the introduction of Buddhism into China traditionally attributed पर चीन में बोध धर्म की शुरुवात का स्रे प्रम प्रागत रुप्षर किसको दिया जाता है तो option इदराइट एंसर कश्यफ मतंग कश्यफ मतंग को चीन में बोध धर्म की शुरुवात का स्रे प्रम प्रागत रुप्षर दिया जाता है तो option डीद राइटेंसर कश्यव मतंग नक्ष्ट है बुद्धाज प्रीचिंग्स वेर मेंली रिलेटेट टू बुद्ध के उब्देश मुखेता समानी थे तो option डीद राइटेंसर बुद्ध के उब्देश मुखेता विचार और आचरन की सुद्धा से समानी था तो option डीद राइटेंसर है आई होप यह वीडियो आप सब्सक्राइब लिए चाहते हैं तो अभी कॉमेंट कर सकते हैं यादि आपको कोई की रही है तो अभी पूशकते हैं और यह वीडियो आ